Hello friends, welcome to Grewal Tutorial. आज हम B Ed second year paper one knowledge and curriculum next part कर रहे हैं, जिसके अंदर जो है हमने वेज ऑफ knowing या फिर यू रोल ऑफ नोअर जो है हम टॉपिक कंप्लीट कर चुके हैं। एक हमारा टॉपिक लेफ्ट था जो कि है हमारा थ्योरी ऑफ कंस्ट्रक्टिविज्म यानी कि रचनावाद का सिद्धांत। आइए अब हम उसको स्टडी करते हैं। रचनावाद का सिद्धांत बेसिकली एक थ्योरी है जिसके अंदर जो है हम ऑब्जर्वेशन करते हैं और साइंटिफिक स्टडी करते हैं, जिससे हमें ये पता लग सके कि पीपल जो हैं वो सीख किस तरीके से रहे हैं, यानी कि वो लर्न कैसे कर रहे हैं किसी भी चीज़ को। Constructivism is basically a theory based on observation and scientific study about how people learn. The essential care of constructivism is that learning learners actively construct their own knowledge and meaning from their experiences. यानी कि ये थ्योरी ये बता रही है, उसने ज़्यादा ध्यान इस चीज़ पर दिया है कि जो लर्नर होता है जैसे जैसे वो अपना अपना खुद का एक्सपीरियंस करेगा वैसे वैसे क्या होगा कि वो सीखता हुआ चला जाएगा, उसकी knowledge जो है इंक्रीज़ होगी और वो उस knowledge से खुद ही अलग अलग मीनिंग क्या है, एक जैसे एक वर्ड होता है उसके बहुत सारे मीनिंग होते हैं, इसी तरीके से वो खुद ही उसमें अंडरस्टैंडिंग कर पाएगा। It says that people construct their own understanding and knowledge of the world through experiencing thing and reflecting on those experiences. यानी कि जो एक्सपीरियंस उन्होंने किया है, जैसे कि हम क्लासरूम में पढ़ा पढ़ने जा रहे हैं तो अब हमने वहाँ से कुछ ना कुछ सीखा है, हमने एक्सपीरियंस किया है कि टीचर इस तरीके से पढ़ाते हैं। अब जो है हम उसको एक्चुअल में अप्लाई कर रहे हैं, हम खुद ही अंडरस्टैंड कर रहे हैं, समझ रहे हैं उस चीज़ को कि किस तरीके से हमें क्या चीज़ें करनी चाहिए। यानी कि यही हमारी क्या है, थ्योरी ऑफ कंस्ट्रक्टिविज्म हमें बता रही है कि जो इंसान है वो खुद ही अंडरस्टैंडिंग अपनी क्रिएट करेगा और फिर वो है अपने एक्सपीरियंस के थ्रू जो है knowledge गेन करता है और उसी के ऊपर रिफ्लेक्शन देता है, यानी कि उसी जो उसने एक्सपीरियंस किया है उसी के अकॉर्डिंग उसका व्यवहार होगा। In gaining knowledge a knower knows his own experience that how he got knowledge. जो knowledge गेन करना है, हर किसी के पास खुद का एक्सपीरियंस होता है, हर किसी को क्या है अलग अलग सिचुएशन से गुजरना पड़ता है, जिसकी वजह से उनकी अलग अलग वो किस तरीके से सीख पा रहा है knowledge को, उसको पता होता है कि मैंने किस तरीके से किसी भी चीज़ को लर्न किया है। ये जो थ्योरी है कंस्ट्रक्टिविज्म की, हमें यही बता रही है कि एक इंसान किस तरीके से कितनी वेज से knowledge गेन कर सकता है अपने एक्सपीरियंस के थ्रू। नेक्स्ट टॉपिक है अजम्पशंस ऑफ कंस्ट्रक्टिविज्म थ्योरी, कि क्या क्या अजम्पशंस ली गई हैं। Knowledge is physically constructed by learner. Knowledge को जो है फिजिकली कंस्ट्रक्ट किया जा सकता है लर्नर के द्वारा who are involved in active learning, जो कि एक्टिव लर्निंग के अगर अंदर इन्वॉल्व रहेंगे लर्नर्स तो ही वो क्या है ईजीली सीख पाएंगे। अब जैसे कोई गेम है, गेम अगर हमें कोई सीखना है तो हम पहले उसके अंदर एक्टिवली पार्ट लेना होगा, तभी हमें वो जो गेम है अच्छे से आएगा। यानी कि जैसे क्रिकेट हो गया या फिर हॉकी वगैरह, ये कुछ भी चीज़ें हमें अगर सीखनी है तो हमें एक्टिवली पार्ट उसके अंदर लेना चाहिए। इसी तरीके से क्लास रूम के अंदर जैसे डिबेट कंपटीशन वगैरह है, हम उसके अंदर अगर एक्टिवली पार्ट लेंगे तभी जो है हम सीख पाएंगे। Knowledge is socially constructed by learner. Knowledge को सोशली कंस्ट्रक्ट भी किया जाता है लर्नर के through. Who convey their meaning making to others. जो उन्होंने मीनिंग बनाया है, जो वो बताना चाह रहे हैं, अगर वो बता पाएंगे तो क्या है वो सोशली कंस्ट्रक्ट भी कर सकते हैं अपनी लर्निंग को, जो लर्नर है। Knowledge is symbolically constructed by learners. Knowledge को जो है सिम्बॉलिक यानी कि सिम्बल्स का यूज़ कर कर भी क्या है कंस्ट्रक्ट किया जा सकता है। Who are making their own representation of actions, यानी कि जो अपने आप को अपने ही एक्शंस के थ्रू, यानी कि जैसा वो दिखाना चाह रहे हैं उसी के थ्रू अगर वो बताएंगे तब भी, भी क्या है एक knowledge जो है लर्नर गेन कर सकता है कि अगर उसने हाथ हिलाया है तो इसका मतलब हाय या बाय बोल रहा है वो, तो ये चीज़ें जो हैं वो सीख सकता है। ये हमारी तीन अजम्पशंस थी कंस्ट्रक्टिविज्म थ्योरी की। अब नेक्स्ट टॉपिक है वॉन ग्लेसरफेल्ड जो थे उन्होंने क्या बताया था कि कंस्ट्रक्टिविज्म थ्योरी है उसके लिए तीन एपिस्टेमोलॉजी दी थी उन्होंने, ज्ञानवाद दिया था तीन, लेकिन जो अब रिसेंट ईयर्स में एक और इसके अंदर ऐड किया गया है। फर्स्ट वन ये कहते हैं knowledge is not passive accumulated, rather it is the result of active cogniting by the individual. Knowledge जो है हम पैसिवली गेन नहीं कर सकते, आप जस्ट सुनने जा रहे हैं, आपको समझ आ रहा है, लेकिन अगर आप उसको एक्चुअल में इम्प्लीमेंट नहीं कर रहे हैं, अपना नहीं रहे हैं उस चीज़ को, तो जब तक आपको knowledge जो है गेन नहीं होगी। Cognition is the adaptive process that functions to make an individual's behaviour more viable given a particular environment. Cognition means अनुभूति, मीन्स जो अनुभूति है वो एक क्या है, एक प्रक्रिया है जिसके थ्रू जो है हम एनवायरनमेंट के अंदर एडजस्ट हो पाते हैं। कोई भी हमें एनवायरनमेंट होता है उसके अंदर हम धीरे-धीरे एडजस्ट होने में क्या है उसको एक्सेप्ट करने में सक्षम होते हैं। Cognition organize and make senses of one's experience and is not a process of process to render an accurate representation of reality. Means जो अनुभूति है वो क्या है, एक व्यवस्थित और संवेदनशील बनाती है किसी भी इंसान को, जिसके थ्रू क्या होता है कि ये एक एकदम एक्चुअल हमारे अंदर स्टीक चेंज नहीं लाती कि हर किसी के अंदर सेम ही चेंज आ पाएगा, ये चीज़ें नहीं होती। हमारे एक्सपीरियंस के थ्रू हमें अलग-अलग चीज़ें सीखने को मिलती हैं। Fourth one is knowing has roots in both biological, neurological construction and social, cultural and language based interaction. जानना जो है विश्लेषणात्मक और तार्किक निर्माण के लिए जो है सामाजिक संस्कृति और भाषा के बीच में जड़ का काम करेगा, यानी कि मेन जो रूट होती है उसका काम करेगा ये, जब हमारी सोशल, कल्चरल, नेचुरल लैंग्वेज वगैरह की बात होगी उस टाइम पर। वोन गेजरफेल्ड ने तीन जो है ज्ञानवाद यानी कि एपिस्टेमोलॉजी हमें दी थी, लेकिन फोर्थ वन को जो है रिसेंटली अब ऐड किया गया है। नेक्स्ट टॉपिक है कैरेक्टरिस्टिक ऑफ कंस्ट्रक्टिविज्म, यानी कि क्या-क्या विशेषताएं हैं हमारे रचनावाद की, या फिर हम इसको निर्माण कार्य भी कह सकते हैं, निर्माण जो कर रहे हैं, कंस्ट्रक्टिविज्म का मतलब यही होता है। इसकी जो है कुछ विशेषताएं मैंने लिखी हैं। Number one is learning is reflective, यानी कि जो भी हम सीखते हैं वो हम क्या है अप्लाई भी कर सकते हैं। लर्निंग इज़ कंस्ट्रक्टेड, लर्निंग का जो है हम निर्माण किया जा सकता है, अगर कोई लर्न करना चाहता है, किसी नई चीज़ को सीखना चाहता है तो वो सीख सकता है। लर्निंग इज़ एक्टिव, लर्निंग जो है हमारी हम तब सीखेंगे जब हम एक्टिवली पार्ट लेंगे किसी भी चीज़ में, तभी जो है हमें चीज़ें समझ आएंगी। लर्निंग इज़ इवॉल्विंग, यानी कि लर्निंग जो है धीरे धीरे विकसित होती जाएगी। Learning is inquiry based, learning जो है इंक्वायरी के ऊपर भी बेस्ड रहेगी कि हम जितना ज़्यादा खोजबीन करेंगे उतना ज़्यादा हम क्या है सीख पाएंगे। कोलैबोरेशन लर्निंग, यानी कि हम इकट्ठा मिलकर एक साथ जो है मिलकर चीज़ों को सीख सकते हैं, उससे भी हमारी क्या है लर्निंग डेवलप होगी। ये जो थे कुछ कैरेक्टरिस्टिक थे कंस्ट्रक्टिविज्म के। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है यूज़ ऑफ कंस्ट्रक्टिविज्म, यानी कि रचनावाद के सिद्धांत का हम कहाँ कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। आपने देखा होगा नॉर्मली अब हम स्टडी कर रहे हैं तो इसमें क्या है नॉर्मली क्या क्या चीज़ें हैं कि हम कंस्ट्रक्टिविज्म यानी कि रचनावाद की किस तरीके से हमें हेल्प करेगा, एक्टिव लर्निंग हमें करनी चाहिए, यही जो है आपको यूजेस बताने हैं इसके अंदर नॉर्मल से। Student is in constructivist classroom, जो कंस्ट्रक्टिविस्ट क्लासरूम होता है उसके अंदर जो है बच्चा अच्छे से सीखेगा। लर्न टू क्वेश्चन थिंग्स, जो भी उसको पढ़ाया जा रहा है वो उसके ऊपर क्वेश्चंस पूछेगा। And to apply their natural curiosity to the world, और जो वो वर्ल्ड के बारे में सोच रहे हैं, समझ रहे हैं, जो उसके अंदर क्यूरियोसिटी है कि इन चीज़ों को मैं जानूँ और ज़्यादा जानूँ, तो उसके बारे में वो ईजिली सीख पाएंगे। Helpful in development of student ability to express knowledge through varieties of way, यानी कि जो भी बच्चे ने सीखा है वो अलग-अलग तरीके से उसको क्या है दिखा पाएगा कि मेरे को ये चीज़ें आती हैं। जैसे कोई बच्चा जो है ड्राइंग बहुत अच्छी करता है तो ड्राइंग के थ्रू वो अपनी क्या है बात को बता पाएगा। It promote social and communication skill by creating classroom environment that emphasizes collaboration and exchange of idea. यानी कि ये क्या प्रमोट करेगा सोशल एंड कम्युनिकेशन, यानी कि हम जो बातचीत करेंगे इजीली जो है हम अपने मैसेज को जो है कन्वे कर पाएंगे। इस तरीके से हमें पढ़ाएगा कि जिससे जो है हम आसानी से जो है एक दूसरे से कम्युनिकेट करें, वो वैसे हम जो स्किल है डेवलप कर पाएंगे।
और साथ के साथ इसका मेन जो है कि फोकस रहेगा कोलैबोरेशन पे, यानी कि मिलजुल कर ही काम करें। एंड एक्सचेंज ऑफ आइडियाज़, एक दूसरे के जो आइडियाज़ हैं दिमाग के अंदर वो एक दूसरे को बताएं और उसके थ्रू ही काम करें। इट इज़ ट्रांसफरेबल लर्निंग, जो हम क्लासरूम में सीखेंगे उसको हम जो है ऑफिस में भी लेके जाएंगे या फिर हम जो भी जॉब करेंगे वहाँ तक हम उस लर्निंग को लेकर जाते हैं, यानी कि ये ट्रांसफरेबल नेचर का होगा। जैसे कि आपने क्लासरूम में कम्युनिकेशन करना सीखा है तो आप जो है बाहर भी उसको यूज़ कर पाएंगे। Constructivism concentrate on learning how to think and understand. Constructivism जो है थ्योरी है हमारा, उसका मेन फोकस यही है कि किस तरीके से सोचें और किस तरीके से उसको समझें। सोच और समझ के ऊपर ही पूरी की पूरी हमारी थ्योरी जो है डिपेंड है। Student learn more and enjoy learning more when they are actively involve rather than passive listener. Means अगर स्टूडेंट्स जो हैं ज़्यादा से ज़्यादा तभी लर्न कर पाएंगे जब क्या वो एक्टिवली पार्टिसिपेट करेंगे। अगर क्लासरूम में क्वेश्चन आंसर का सेशन चलता रहेगा तो वो और आसानी से अपने डाउट्स को क्लियर कर पाएंगे और सीख पाएंगे। थ्योरी ऑफ कंस्ट्रक्टिविज्म जो है हमारी कंप्लीट होती है। होप सो आपको अच्छे से समझ आई होगी। Thanks for watching.